उस टॉपिक को छूते हैं जिस पर कई लोगों ने हमसे सवाल पूछा है और वो है पूंजी जो है वो कैसे क्रिएट होगी HUF की। तो किशोर ठक्कर जी का क्वेश्चन लेते हैं, नई HUF बनती है तो उसकी कैपिटल कैसे क्रिएट की जाती है?
तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, राइट। और इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं शो पे बता सकता हूँ, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं शो पे नहीं बता सकता, राइट। तो मैं बताऊंगा, मैं आपसे कहूँगा ये पॉसिबल है, आप अच्छे लोगों से सलाह लेंगे तो मिल जाएगा, पर आप समझिए पहले पहली चीज़ तरीका क्या है और बहुत अच्छा तरीका क्या है कि आप HUF के नाम पर किसी से विल करा लें, फादर से, मदर से, दोस्त से। विल तो कोई भी कर सकता है और विल में इनहेरिटेंस टैक्स फ्री होती है। तो सपोज़ मेरे चाचा मुझे कुछ पैसे देना चाहते हैं, मेरी बुआ मुझे कुछ पैसे देना चाहती हैं, मेरे फादर मेरे कुछ पैसे देना चाहते हैं, मेरे दादा मुझे कुछ पैसे देना चाहते हैं, तो मैं कहूँगा ये पार्ट तो मेरे नाम सीधे कर दो, ये पार्ट जो है मेरे HUF के नाम कर दो। और कितना पार्ट करो मेरे HUF में, इतना पार्ट करो कि उसकी जो इनकम है वो 10 लाख के आसपास आए, क्योंकि नई टैक्स रिजीम में 10 लाख तक की इनकम में आपको टैक्स बहुत कम देना पड़ता है। तो जितनी जितनी पूंजी से 10 लाख रुपए की सालाना आए हो उतने की आप उनसे विल करा लो अपने फेवर में। विल में वो टैक्स फ्री पैसा आपके पास आएगा, उसमें कोई टैक्स नहीं है, इनहेरिटेंस पे इंडिया में टैक्स नहीं है। उससे जो कमाई होगी वो HUF की कमाई मानी जाएगी और वो आपकी इनकम में क्लब नहीं होगी, ऐड नहीं होगी। HUF अपने टैक्स खुद भरेगा और आप बहुत सस्ते टैक्स में छूट जाओगे। तो पहला तरीका तो ये है। दूसरा तरीका क्या है कि अब मेरे सपोज विल वाला ऑप्शन नहीं है, पर मैं इसके अलावा भी कुछ करना चाहता हूँ। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है कि मेंबर जो है वो HUF को गिफ्ट दे सकता है, राइट, और वो गिफ्ट टैक्सेबल नहीं है। पर प्रॉब्लम दूसरी है, प्रॉब्लम है क्लबिंग की। तो सपोज मैंने अपनी HUF को, मैं HUF का मेंबर हूँ, मैंने HUF को 10 लाख रुपए दिए, 10 लाख रुपए पे HUF को गिफ्ट टैक्स नहीं देना पड़ेगा, तो वह इसकी पूंजी बन जाएगी। पर प्रॉब्लम क्या है, एक क्लबिंग का प्रोविजन है, वो कहते हैं 10 लाख की जो इनकम आएगी वो गिफ्ट देने वाले की इनकम में ऐड हो जाएगा। अब इस क्लबिंग की वजह से जो मेरा बेनिफिट होना था वो बेनिफिट नहीं हुआ, राइट। पर इसमें एक कैच है, ये 10 लाख पे सपोज मुझे सपोज मुझे अस्सी हज़ार रुपये इंटरेस्ट आया, इस अस्सी हज़ार को जहां मैं इन्वेस्ट करूंगा वहां से जो इनकम आएगी वो HUF की मानी जाएगी, उस पर कोई क्लबिंग नहीं है। तो income on income is added to the HUF income और इनकम को क्लब कर देते हैं जिसने वो पैसा दिया। अब ये बड़ी प्रॉब्लम है, ये बड़ी प्रॉब्लम है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, नॉन मेंबर से गिफ्ट लेना पड़ेगा। अब आप कहेंगे नॉन मेंबर से गिफ्ट लूंगा तो पचास हज़ार से ऊपर जो गिफ्ट होगा उसको टैक्स लग जाएगा। पर आप एक बात समझिए, ढाई लाख रुपए तक HUF की जो इनकम है वो टैक्स फ्री है। इसका मतलब अगर आप साल में ढाई लाख रुपए तक का गिफ्ट नॉन मेंबर से लेते हो तो आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा। आप पाँच लाख रुपए तक का देते हो तो बहुत कम टैक्स देना पड़ेगा और क्लबिंग नहीं होगी क्योंकि ये अब नॉन मेंबर है। ये एक तरीका है उसकी धीरे धीरे करके आप उसकी कॉर्पस बढ़ा सकते हैं। एक और तरीका है जो थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है पर मुझे लगता है ये काम करेगा। वो क्या है कि आप HUF को गिफ्ट ना दें, आप HUF को लोन दें। और लोन कितने परसेंट पे दें? जीरो परसेंट पे लोन दें। ये तभी करें जब आप पे और कोई लोन ना चल रहा हो। जैसे कि आप कहें मेरे पे फालतू पैसा पड़ा था, मैं मैंने अपने बच्चों और उनके लिए फैमिली के लिए उस पैसे को दे दिया एज लोन, जिसको मैं वापस करूंगा, क्योंकि इनकम टैक्स एक्ट कहता है वापस करने को ही हम कंसिडरेशन मान लेंगे। और आपका जो पैसा है वो आपकी मर्जी है ना आप कितने रेट पे दें। तो अगर आपने लोन दे दिया तो अब क्लबिंग भी नहीं होगी, उस पैसे जो से जो इनकम आएगी वो HUF की इनकम में ऐड हो जाएगी और आप दोनों तरह से सेफ हैं। हाँ, ये कभी भी HUF की पूंजी नहीं बनेगी, एक स्टेज पे आपको वापस मिलेगा जो शायद आप कभी नहीं मांगो। तो ये कई तरीके हैं और इसमें कुछ और तरीके हैं जो शायद शो पे बताने लायक नहीं है, पर तरीके बहुत सारे।
ओके, तो अभी जो तरीके बताएं उसमें विल हो सकता है, आप नॉन मेंबर से गिफ्ट ले सकते हैं, गिफ्ट ले सकते हैं पर नॉन मेंबर से अगर गिफ्ट नहीं लेंगे तो फिर क्लबिंग का प्रावधान जुड़ेगा और एक लोन का रास्ता हो सकता है, लेकिन लोन के पैसे वापस भी करने पड़ेंगे। चलिए अब सतीश गर्ग से भी का भी मिलता जुलता सवाल है सर, इन्हें HUF से अगर बिजनेस करने के लिए पूंजी किस प्रकार से होती है, क्या कर्ता HUF को उधार दे सकता है, कैश ट्रांसफर कर सकता है?
उधार तो मैंने भी बताया कर सकता है, लोन तो दे ही सकता है वो, अभी अभी बताया मैंने कि वो लोन दे सकता है। HUF प्रोफेशन नहीं कर सकता, बिजनेस कर सकता है। तो अगर मैं चार्टेड अकाउंटेंट हूँ और सोचूं कि मैं अपने चार्टेड अकाउंटेंसी का काम HUF में कर दूँ, वो पॉसिबल नहीं है, है ना। मैं मैं मैं, मैं IT services देता हूँ पर्सनल नाम पे, वो काम मैं HUF में नहीं कर सकता। हाँ, मैं बिजनेस कर सकता हूँ, राइट। तो business is allowed in HUF कि मैंने अपने नीचे मैनेजर्स रखे, आईटी प्रोफेशनल अपॉइंट करे और एक, एक कंपनी की तरह चालू किया HUF के अंदर और उसमें काम कर रहा हूँ, उसमें मुझे सब एक्सपेंस उसके माइनस हो जाएंगे और जो, जो एक, एक प्रोप्राइटरशिप या कंपनी में जिस तरीके से टैक्सेशन होता है बिल्कुल वैसे ही चलेगा। तो HUF में बिजनेस करना बहुत अच्छा तरीका है क्योंकि आप, आप एक सेपरेट एंटिटी क्रिएट करके टैक्स को डिवाइड कर सकते हो। मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो अपनी शायद स्पाउसेस को छोटे-छोटे काम करा देते हैं, बुटीक खुला देते हैं, इस तरीके के काम कराते हैं। अगर वो ही काम वो अपनी HUF में करा दे तो वो वाइफ की इनकम में ऐड नहीं होगा, वो HUF की इनकम सेपरेट क्रिएट हो जाएगी। और ये प्रोफेशन नहीं है, ये बिजनेस है, राइट।
ओके, ठीक है, ओके। चलिए अगला सवाल IMDS नाम के हैंडल से है। HUF अकाउंट में अगर कोई कोपार्सनर या मेंबर पैसा डाल देता है तो उसे कौन निकाल सकता है, कहाँ कहाँ इसे खर्च किया जा सकता है? और इनके क्वेश्चन का दूसरा हिस्सा है, क्या बच्चों को ऐड किए बिना केवल पति पत्नी का HUF हो सकता है?
तो पहली बात तो बच्चे ऑटोमेटिकली ऐड हो जाते हैं, आपका उस पर कोई राइट नहीं है उनको रोकने का, ना ही आप रोक सकते हो।
दूसरी बात, अगर आपने कुछ पैसा किसी को पार्टनर या मेंबर ने HUF के अकाउंट में डाला, कर्ता मैनेजर है, कर्ता डिसाइड करेगा वो कहाँ पे इन्वेस्ट होगा और वो कर्ता की ही देखरेख में रहेगा पैसा। क्या कर्ता वो पैसा किसी को पार्टनर या मेंबर को दे सकता है? बिल्कुल दे सकता है, वो उसका राइट है देने का, क्योंकि वही मैनेजर है। हाँ, और बाकी को पार्टनर मेंबर्स पे ऑब्जेक्ट कर सकते हैं कि बराबर दो अगर दे रहे हो तो, वो उनका राइट है।